जम्मु कश्मिर में भारते सुरक्षाबल सीमापार से होने वाले हर घुसपैट पर पैने नजर बनाये हुए हैं इसी पीच भारते सिना की तरफ से एक ऐसी ही कोशिश को तिन नाकां किया गया है जम्मु कश्मिर में कुपवारा के तंगधार इलाके में आतंकी घुसपैट करने की कोशिश कर रहे थे लेकिन सेना के जवानों की मुस्तेदी से ऐसा संभव नहीं हो पाया फिलहाल आपरेशन जारी है गुसपैट की कोशिश करने के दौरान सेना के जवानों ने आतंकियों पर फाइरिंग की और एक आतंकी को मौत के घाट उतार दिया हालाकि ये साफ नहीं हो पाया कि कुल कितने आतंकी गुसपैट की कोशिश कर रहे थे सेना के मुताबिक पिछले कुछ महीने में गुस्पैट की घटना उपर पूरी तरह से रोक लग चुकी है वही जितनी बार भी आतंकियों ने ऐसी कोशिश की है उसे नाकाम कर दिया गया वही कश्मिर में भी आतंकियों के खिलाफ सेना का उपरेशन लगातार जारी है इससे पहले सेना की तरफ से सिनी अरधिकारी ने गुस्पैट को लेकर कहा था कि भारत या सैनिक गुस्पैट की किसी भी कोशिश को नाकाम करने के लिए नियंतरन रिखा एलोसी पर पूरी तरह से सतर्क है जनरल आफिसर कमांडिंग जियोसी सोलावी कौर लेटिनेंट जनरल मंजिंदर सिंग ने 2022-2023 के लिए एक खेल कैलेंडर जारी करने के मौके पर कहा था कि एलोसी पर तैनात हमारे जमान पूरी तरह से सतर्क है अगर दुश्मन ने घुस्पेट की कोई कोशिश की तो हम उसे शत प्रतिशत नाकाम कर देंगे क्ज़ इए और चुब खुब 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 घुब जगिए ओुब खुब झालेगे